नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद यूट्यूब चैनल Agriculture Expert. आप देख सकते हैं आज बारिश हुई है अच्छी खासी और नरमा की फसल अपने आप बोल के बता रही है कि मौसम आज अभी कैसा है। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे किसान भाइयों के फ़ोन कॉल्स और मैसेज आए हैं, खासकर BT cotton को लेकर कि हमारी BT cotton ग्रोथ नहीं कर रही। कुछ एक किसान भाइयों ने यहाँ तक कहा कि सत्तर दिनों की फसल हो चुकी है, लेकिन अभी तक अच्छी हाइट भी नहीं है और ना ही फ्लोरिंग शुरू हुई है, यानी फ्रूटिंग तो बहुत दूर की बात है, फ्लोरिंग भी शुरू नहीं हुई अभी तक। तो उन किसान भाइयों के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मेरे पीछे जो आप इस साइड ये जो नरमा की फसल देख पा रहे हैं, ये अभी लगभग साठ दिन की फसल हुई है, पचपन से साठ दिन के बीच में है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। अभी तक को एक भी स्प्रे इसमें नहीं किया है हमने, सिर्फ चार ट्रेप लगा रखे हैं नरमे के बीच में, जो मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा। तो उसका फ़ायदा ये है कि जैसे गुलाबी सुंडी का कोई अपने को अटैक लगेगा तो पता लग जाएगा। फिलहाल ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि हरियाणा पंजाब के बहुत सारे किसान भाइयों ने सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे वीडियोज़ भी डाल रखे हैं जिसमें वो नरमा का जो फसल है उसको रोटावेटर के माध्यम से ज़मीन में मिला रहे हैं या कुछ किसान भाई नरमा को उखाड़ रहे हैं। तो किसान भाई देखा देखी ऐसा बिल्कुल भी न करें, अपनी फसल को नष्ट न करें। अभी तक ऐसी कोई समस्या ज़्यादा नहीं है जिसके चलते हताहत होना पड़े कि अपने को नरमा नहीं मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ एक जगहों से ऐसे ही किसान भाइयों ने धान बोने को लेकर के अपनी नरमा की फसल को ज़मीन में मिला दिया और उनका देखा देखी कुछ अन्य किसानों ने भी अपनी फसल नष्ट कर दी। तो आपको ऐसा नहीं करना है। फिलहाल ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा जिससे कि नरमा की फसल में अपने को ये लगे कि नरमा अपना खाली जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि नरमा के अंदर अपने को ऐसे में क्या डालना चाहिए। आप अक्सर मैं आपको वही चीज़ बताने की कोशिश करता हूँ जो मैंने खुद अपने खेत में प्रयोग की हो या फिर जिसका बढ़िया रिजल्ट मिला हो, अन्य किसानों ने उसको छिड़का हो और वो सस्ती, सुंदर व टिकाऊ भी हो। तो आज की इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा कि आपको क्या कुछ प्रयोग में लेना है। इसके लिए आपको प्रयोग में लेना है
नरमा-कपास की अच्छी ग्रोथ, फ्लोरिंग व फ्रूटिंग के लिए आपको दो स्प्रे करनी पड़ेगी, जिसमें सबसे पहले आपको करना है नैनो यूरिया और इफ्को का ह्यूमेत्सु लगभग 300 से 400 एमएल प्रति एकड़ के हिसाब से काम में लेना है। एक चीज़ का किसान भाई विशेष तौर पर ध्यान रखें, यूरिया नरमे कपास का दुश्मन होता है। यदि आप दानेदार यूरिया का प्रयोग करते हैं तो पौधों में रस ज़्यादा बनेगा, जिसके चलते जो आप सफ़ेद मच्छर बोलते हैं, वाइट फ्लाई, इसका अटैक बढ़ेगा। तो आप दानेदार यूरिया का प्रयोग न करके उसकी जगह नैनो यूरिया का इस्तेमाल करें, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। पहली स्प्रे करने के ठीक पाँच से सात दिन बाद आपको एक स्प्रे और दोहरानी है, जिसमें आपको काम में लेना है एन पी के जीरो बावन चौंतीस एक किलो और उसके साथ ढाई सौ एम एल सागरिका लिक्विड। ये दोनों ही चीज़ें यदि आप काम में लेते हैं तो बेहतरीन परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। आपकी फसल की ग्रोथ अच्छी होगी, पीलापन हटेगा और फ्रूटिंग और फ्लोरिंग स्टार्ट हो जाएगी, जिसके चलते आने वाले समय में आपको बहुत ही शानदार परिणाम अपनी कॉटन की फसल में देखने को मिलेंगे। जानकारी पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और किसान भाइयों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.